देखिए, नया टॉपिक स्टार्ट करने से पहले हम आज आपको बता देते हैं कि हमने अब तक प्रेजेंट और पास्ट के बारे में पढ़ चुके थे। देखिए, प्रेजेंट टेंस में हमने पढ़ा था कि है जिसके अंतर्गत आता है, पास्ट के अंतर्गत पढ़ा था हमने था, मतलब जो पास्ट की मतलब भूत की बातें हैं, और फ्यूचर टेंस के अंतर्गत हम पढ़ेंगे भविष्य की बातें, जिनमें आएगा आपके गा गे गी। ध्यान रखिए, अब हम स्टार्ट करेंगे Future Indefinite Tense। जैसे हमने प्रेजेंट इंडेफिनेट पढ़ा था, पास्ट इंडेफिनेट पढ़ा था, अब पढ़ेंगे हम Future Indefinite Tense। इस टेंस के अंतर्गत क्या होगा कि देखिए, जो भी कार्य होगा वो भविष्य में होगा। इनके वाक्यों के अंत में गा गे गी आते हैं। क्या आएंगे? गा गे गी। जैसे पढ़ेगा, खेलेगा, गाएगा, सोएगा, नहाएगा। तो मतलब ये सारी बातें जो हैं वो भविष्य काल की है, मतलब आने वाले समय की है। अब देखिए, अब हम देखेंगे कुछ सेंटेंस जो मैंने नीचे लिख रखे हैं। अब मैं घर जाऊंगा, आज हमारे मेहमान आएंगे, तुम मुझे ज़िंदगी भर याद करोगे, अब मैं उसका इंतज़ार करूंगा। अब देखें, हम बात करेंगे इस टेंस की एच बी क्या होती है। इस टेंस की एच बी मतलब हेल्पिंग, मतलब सहायक क्रिया। सहायक क्रिया देखो, आई और वी, आई वी के साथ हम शेल का प्रयोग करेंगे, S H A double L, तथा you they, you और दे, और ही she it name, मतलब जितने भी अदर सब्जेक्ट है केवल आई बी को छोड़कर इनके साथ हम विल का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे? विल का। अब देखिए, इसमें एम बी कौन सी होगी? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। कौन सी होगी साहब? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अब हम बात करते हैं, देखिए सेंटेंसों को हम रिकॉग्नाइज करने की कोशिश करते हैं। अब पहला सेंटेंस क्या है? अब मैं घर जाऊंगा। अब देखिए सेंटेंस में पहला शब्द है अब। अब इसे मैं हटा देता हूँ। अब देखिए इसमें सब्जेक्ट क्या है? मैं। तो अब की इंग्लिश लगाई मैंने नाउ, और अब इसे छोड़ दो इसे। अब मैं सब्जेक्ट का प्रयोग करूँगा। सब्जेक्ट क्या है भाई इसमें? मैं, और मैं की अंग्रेजी होती है आई। आई के साथ किसका प्रयोग होता है? शैल का। तो शैल लगाया। अब जाने को अंग्रेजी में कहते हैं गो, तो हमने यहाँ पे लिख दिया गो। अब कहाँ जाना है? घर, टू होम। तो देखिए टू होम या गो होम, तो now I shall go home लगा सकते हैं। अब अगला सेंटेंस है, आज हमारे घर मेहमान आएंगे। आज हमारे घर मेहमान आएंगे। तो देखिए हमने इस ऐसे ही पहले करा, जैसे आज को हटा दिया और आज की अंग्रेजी उधर लिखेंगे हम टुडे। टुडे यानी क्या होता है? आज। अब देखिए हमारे घर मेहमान आएंगे, तो इसमें सब्जेक्ट क्या है? मेहमान। ध्यान दीजिएगा, हमारे घर सब्जेक्ट नहीं है, तो हमने सब्जेक्ट लिया the guest. Guest को क्या कहेंगे हम? मेहमान कहेंगे, G U E S T S. अब गेस्ट के अकॉर्डिंग क्या आएगा यहाँ पे? Will. Will का प्रयोग किया यहाँ पे। अब विल के बाद हमें क्या करना है? आने की क्रिया है, और आने को हम कहते हैं कम। तो सेंटेंस क्या हो गया हमारा? Today the guest will come, C O M E. फिर हम बात करेंगे हमारे घर, वही our house.
या my house, हम इनमें लिख सकते हैं। अब देखिए अगला जो सेंटेंस होगा वो क्या है, तुम मुझे ज़िंदगी भर याद करोगे। ऐसा कोई न तो कोई कार्य किया होगा आपने जो कोई व्यक्ति आपको ज़िंदगी भर याद रखेगा। तो इसमें सेंटेंस लेते हैं हम, तुम, तुम की अंग्रेजी होगी यू। अब यू के अकॉर्डिंग क्या आएगा भाई, यू के अकॉर्डिंग आएगा will. Will लिखा। याद करने को अंग्रेजी में कहते हैं रिमेंबर। रिमेंबर यानी होता है याद करना। तो रिमेंबर की स्पेलिंग होती है R E M E M B E R, remember. क्या होगी, R E M E M V E R. आप देखिए you will remember, किसे, मुझे, तो मी। अब जिंदगी भर, जिंदगी भर मतलब पूरी लाइफ, पूरी लाइफ मतलब whole life, W H O L E L I F E. अब नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, अब मैं उसका इंतजार नहीं करूंगा। आपकी अंग्रेजी वही नाव, चाहे तो हम नाव को पीछे भी पटक सकते हैं। देखिए नाव के बाद लिखा मैंने आई शैल not, not किस लिए लगाया, क्योंकि नेगेटिव सेंटेंस है। I shall not wait, W A I T. अब वेट के बाद क्या करूंगा मैं, उसका इंतजार नहीं करूंगा। Now I shall not wait, किसका, उसका। तो अब अभी ये पता नहीं है लड़की है लड़का है, तो मैं हर भी लिख सकता हूँ या हिम भी लिख सकता हूँ। अब मैं डिसाइड करूँगा कि देखो मुझे क्या लिखना है, बंदे ने लिखा ही नहीं हिम। विद्यार्थी क्लास में शोर नहीं करेंगे, student will not make a noise, students will not make a noise. अब अगला सेंटेंस है, क्या आपके घर मेहमान आएंगे। ध्यान दीजिए, क्या, क्या मतलब इंटरोगेटिव सेंटेंस है, आपके घर मेहमान आएंगे, तो मेहमान के अकॉर्डिंग क्या आएगा, विल। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, मेहमान के अकॉर्डिंग will का प्रयोग करेंगे, डब्ल्यू आई डबल एल। फिर लिखेंगे हम the guest. The guest के बाद हम देखो अब आएगा बात हमारी क्रिया, क्रिया है आना, तो कम लिख दिया। कम के बाद हम लिखेंगे आपके घर वाली स्पेलिंग। आपके घर में मैंने आपको पहले भी बताया था क्या होगी, तो हमने लिखा to my home, your home. Will the guests come to your home house. क्या तुम बिजली जमा करोगे, क्या तुम बिजली बिल जमा करोगे। तो देखिए इसमें सेंटेंस क्या है, बिजली का जमा करना, तो will you deposit, deposit का अर्थ होता है जमा करना, इलेक्ट्रिसिटी बिल, इलेक्ट्रिसिटी बिल यानी होता है बिजली का बिल। अगला है, अब तुम वहां जाकर क्या करोगे। तो देखिए क्या करोगे, तो क्या की अंग्रेजी है what, what के बाद हमको क्रिया लेनी है एच बी, तो विल आ गई। अब you do यानी होता है करना, वहां जाकर। ध्यान दीजिए मैंने सेंटेंस क्या था, what will you do, अब तुम वहां जाकर क्या करोगे, तो you do go there. अब इसमें टू का प्रयोग कर दो आप बीच में लगा के। नेक्स्ट है, कौन, कौन की अंग्रेजी होती है who, will you. अब देखिए टीच क्रिया, क्या अंग्रेजी की बात है, who will you teach English. अब तुम्हें अंग्रेजी कौन पढ़ाएगा, तो who will you teach English now, N O W. चलिए देखें, अब आई और वी के साथ हमने देखा शैल का प्रयोग किया, और जितने भी अन्य सब्जेक्ट होते हैं उनके साथ हमें विल का प्रयोग करना है। बहुत सिंपल रूल है इसका। अब देखिए, अब मैं घर जाऊंगा, नाउ शैल गो होम, आज हमारे घर मेहमान आएंगे, today the guest will come my house. अब देखिए सेंटेंस में क्या होगा, सब्जेक्ट आएगा, एच वी कौन सी होती है, विल और शैल होती है। इसके बाद हम क्या लिखेंगे, एम वी का प्रयोग करेंगे। एम वी क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस क्या लिखेंगे, ऑब्जेक्ट लिखेंगे। अगर सेंटेंस अपना मान के चलिए नेगेटिव हो, अर्थात हिंदी वाक्यों के अंत में नहीं शब्द का प्रयोग हो रहा हो, तो नहीं शब्द के लिए हम नॉट का प्रयोग करेंगे एच वी के बाद। अगर इंटरोगेटिव सेंटेंस है तो हम क्या करेंगे, एच वी को शुरुआत में ले जाएंगे, कहाँ पे, सब्जेक्ट से पहले, सब्जेक्ट से पहले लगाएं। तो इसी प्रकार आपका ये वाला जो टेंस है वो आपका मैं बता देता हूँ थोड़ा सा कंप्लीट हो चुका है। अब Future Indefinite Tense के अंतर्गत फिर आपको एक बार रिपीट कर देता हूँ, हिंदी वाक्यों के अंत में गा गे गी।